नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज से अब आपकी जिंदगी में इतना धन आएगा, इतना पैसा रुपया आएगा कि दोस्तों आप संभाल नहीं पाओगे। जी हां दोस्तों, सिर्फ दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देख लेना, तभी दोस्तों आप समझ पाएंगे, आप जान पाएंगे। दोस्तों, आज के इस समय में यदि किसी के पास रुपए पैसों की तंगी हो जाएगा तो उसके लिए यह परिस्थिति बहुत ही तनाव भरी हो जाती है। हर कार्य करने से लेकर छोटी से छोटी जरूरत को पूरी करने के लिए पैसों की आवश्यकता होती है। ऐसे में यदि किसी की आर्थिक स्थिति कमजोर हो तो घर में कलह की स्थिति भी उत्पन्न होने लगती है। इसलिए हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में रुपए पैसों की कमी ना हो। इसके साथ ही हर कड़ी मेहनत भी करता है ताकि वह अपने घर परिवार को खुश और संपन्न रखें। परंतु कई बार कड़ी मेहनत के बावजूद पैसों की कमी बनी रहती है और यही स्थिति अब आपके लिए भी बनी रहती है। तो दोस्तों, अब आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब चिंता करना छोड़ दो। जी हां दोस्तों, अब आपको इन सारी समस्याओं का समाधान इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाला है, जो कि किस्मत भी आपके सामने अपना सिर झुकाने वाला है। तो बस दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो में अंत तक बनी रहे और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार कमेंट में सच्चे मन से धन की माता महालक्ष्मी का नाम अवश्य लिखें, जिससे देवी मां की कृपा आप पर बनी रहेगी। साथ ही चैनल को भी अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप रोजाना सटीक और महत्वपूर्ण भविष्यवाणी जान सकेंगे। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि माता लक्ष्मी को धन की देवी माना गया है और जिस भी जातक पर माता लक्ष्मी की कृपा होती है उसे जीवन में मुश्किलों का कम ही सामना करना पड़ता है, या अगर पहले कभी करना पड़ता भी था तो उसका भी समाधान में ज्यादा है। और अब दोस्तों माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होने जा रहा है, जिससे अब आपके सारे कष्टों का समाधान मिलेगा। आज से आप अपने करियर को नए शुरुआत करेंगे, क्योंकि आज से अगले तीन दिन के भीतर माता लक्ष्मी की कृपा से बहुत ही अच्छे और सफलता से भरपूर नए अवसर आपके करियर कारोबार में आने वाले हैं और आपको आगे बढ़ने के कई मौके भी दे सकता है। बस दोस्तों, आप इन सब चीजों का लाभ उठाएं। लेकिन दोस्तों, एक बात यह भी बेहद जरूरी है कि इन दिनों धोखाधड़ी के प्रस्तावों से भी थोड़ा सावधान रहें, क्योंकि कोई आपकी क्षमता और चतुराई का गलत फायदा उठा सकता है, इसलिए थोड़ा सतर्क रहे। इसके साथ ही दोस्तों, आज से आप ऊर्जा से भरपूर रहेंगे और काफी मेहनत करने के लिए तैयार भी रहेंगे, जो कि आगे जाकर आपकी मेहनत का अपौ बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। आपकी सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह औरों को भी प्रभावित करेगा। आपकी टीम को आपसे बेहतर काम करने के लिए प्रेरणा भी मिलेगी।
वहीं दोस्तों, घर पर भी आज से आप सामान्य से अधिक जिम्मेदारियाँ उठाएँगे। इसे आपके करीबियों को खुशी होगी। आपको बस यह देखना है कि यही स्थिति लगातार बनी रहे रहे और आपको भी कोई परेशानी ना हो। दोस्तों, आप अपने समस्याओं के साथ भागीदारी प्राप्त करने के लिए कठिन प्रयास कर रहे हैं और आज आपकी यात्रा एक संतोषजनक स्थिति पर समाप्त होगी। अब आप उस पुरस्कार राशि के लाभार्थी हो सकते हैं, जो कि इस साझेदारी का नतीजा है। 351 आपका करीबी सहयोगी आपको अपना समर्थन देने के लिए भी विशेष शब्दों के साथ आपका धन्यवाद कर आपको सम्मानित कर सकता है। इसके साथ ही दोस्तों, यह समय अपने लक्ष्य के लिए गंभीरता से कोशिश करने का है, जिससे कि आपको बहुत जल्दी इसका फल भी मिलेगा। आप अभी कुछ बातों के बारे में सोच रहे थे, उनको भी कार्यान्वित करने का समय आ गया है। आपको अपना सारा ध्यान अब इसी पर लगाना होगा। इसके अलावा दोस्तों, इन दिनों आपको अपना अधूरा काम समय पर पूरा करने की नीयत से मौके मिलेंगे, जिससे आपकी दूसरी परेशानियाँ भी तुरंत दूर हो जाएँगे। उनके बारे में चिंता ना करें। यह समय अधिक से अधिक काम करने की कोशिश करें करें, क्योंकि आपको इन दिनों अपने सब कामों में सफलता मिलेगी। इसके उपरांत दोस्तों, जैसा कि आप अच्छे स्वभाव के व्यक्ति हैं और वही जो जातक सामाजिक कार्यों में भाग लेते रहे हैं, इन दिनों आपकी इन गुणों की बहुत सराहना की जाएगी और उनके लिए पुरस्कार भी दिया जाएगा। वही आपको अपने आत्मविश्वास को बढ़ावा, अद्भुत कलाकारी मिल सकती है और आप उस सब पा सकते हैं जो अपने बलबूते पर पाना इतना आसान नहीं था। इसके अलावा दोस्तों, आप अपने सबसे अच्छे आलोचक हैं। अपनी स्थिति का विश्लेषण और उसके अनुसार कार्य करें करें। आज आपको समय के अनुसार चलने के लिए अपने आप को प्रेरित करने की आवश्यकता है। ध्यान केंद्रित करें जिससे कि आप नीचे की ओर ना जाए। समय के साथ आपको बड़ी जिम्मेदारियों के साथ सौंपा जा सकता है, तब तक निरंतरता रख सके। बाकी दोस्तों, समय आपके पक्ष में है, बस आप अनुसंधान के साथ सुनियोजित निवेश करें और आगे बढ़े। इसके अलावा दोस्तों, आज्ञाकारी होना अच्छा है, लेकिन दूसरों के मुताबिक ही सभी कार्य करना सही नहीं है। आप और आपके विचार सबसे अलग है। आपको जो सही लगे वह करें और लोगों की बातों में आने से बचे। आप अपने विवाह योजना में अपने खर्चों को कम करने की कोशिश करें ताकि सकारात्मक वित्तीय बदलाव आए, इसलिए आगे बढ़े और योजना को अंजाम देंगे। जैसा कि दोस्तों, यह समय आपके लिए खुशियों से भरा रहेगा। वही अचानक धन लाभ होने के योग्य है। मित्र और सहकर्मी आज आपके प्रयासों में आपका सहयोग करेंगे, जिससे आपको अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। दोस्तों, आज आपकी यात्राएँ लाभदायक सिद्ध होंगी। आप अपने परिवारजनों और मित्रों के साथ कहीं घूमने का प्लान बनाएँगे और वही आज आपको नौकरी में प्रमोशन मिलने के योग बन रहे हैं।
शिक्षक आज किसी मीटिंग में शामिल होंगे और वही आज बड़ों से कुछ नया सीखने को भी मिलेगा, जो आगे चलकर आपके ही काम आएगा। वही वर्किंग कर रही महिलाओं का काम अच्छा चलेगा। आज आपके आय व्यय में समानता बनी रहेगी। आप किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में भी आ सकते हैं जो भविष्य में आपके जीवन में प्रभावशाली भूमिका निभाएगा। इसके साथ ही दोस्तों, इन दिनों किसी प्रशासनिक कार्य में उच्चाधिकारियों का सहयोग भी मिलेगा तो वहीं बाकी आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार। आज के दिन आप कुछ नया करने की कोशिश कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। दोस्तों, आज किया गया उचित निवेश भविष्य में बहुत लाभ देगा। नया घर लेने का मन बना रहे हैं तो आज का दिन अच्छा रहने वाला है, जैसा कि आज का दिन कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ दिलाने वाला है। वही संतान की चिंता भी कम होगी। अच्छी जॉब लगने से घर में उत्सव सा माहौल बना रहेगा। नया वाहन खरीदने की उत्सुकता आपके मन में रहेगी और वही आयात निर्यात का काम कर रहे लोगों को भी सफलता मिलेगी। आज आपको उधार लेन देन से बचना चाहिए। इसके अलावा आज आपके शत्रु पक्ष आपसे दूरी बनाकर रहेंगे। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करने से कुछ लोग आपका विरोध कर सकते हैं। बस दोस्तों, आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना चाहिए। इसके उपरांत दोस्तों, किसानों को अपने स्वयं का अच्छा लाभ मिलेगा। उनका स्वास्थ्य रोज की अपेक्षा अच्छा रहने वाला है। पारिवारिक परिस्थितियों में पहले से बेहतर सुधार आएगा आएगा और वही आप किसी के बेवजह उलझने से बचे, दूसरों के सामने अपनी बात खुलकर रखने का मौका मिलेगा। साथ ही आज आपको थोड़ा मानसिक परिश्रम करना पड़ सकता है। आज के कार्यों में माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा और उनके साथ खास पल को भी एंजॉय करेंगे। इसके अलावा विद्यार्थियों को कैरियर का चुनाव के लिए अच्छे अवसर मिलेंगे। आज आप किसी काम में पूरी तरह व्यस्त रहेंगे। वही आपको प्रॉपर्टी खरीदने से लाभ मिलेगा। आज लिए गए व्यवस्था एक निर्णय भविष्य में लाभकारी सिद्ध होंगे और शाम का समय अपने परिवार के साथ बिताएँगे। दोस्तों, अपने काम को किसी नए तरीके से करने की कोशिश करेंगे। वही कपड़ों का कारोबार कर रहे लोगों को रोज की अपेक्षा ज़्यादा लाभ होगा, जैसा कि आज से आपका दिन उत्साह से भरा रहने वाला है। धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। इसके साथ ही अधिकारियों के सहयोग से ऑफिस के रुके काम में भी सफलता मिलेगी। आज परिवारजनों के साथ प्यार और प्लीज़ बढ़ेगा। माता पिता से भविष्य के बारे में विचार विमर्श कर सकते हैं।
इसके उपरांत दोस्तों आज कोई बड़ा और अलग काम करने की सोच सकते हैं। साथ ही संतान के साथ किसी विषय पर चर्चा करेंगे और उनके बेहतर कैरियर के लिए कुछ खास सलाह देंगे तो वहीं स्वास्थ्य में इन दिनों का समय आपके स्वास्थ्य और फिटनेस कार्यक्रम में बदलाव के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। आप आज से नई शारीरिक एक्सरसाइज और दूसरे कार्यकलाप शुरू कर सकते हैं। आज से ही आप में अपने स्वास्थ्य की विशेष रूप से सुधार देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, आपको अपने भोजन में काफी परिवर्तन करने होंगे। अपने खाने का पैटर्न नियमित रूप से बनाएँ और उसका पालन करें करें। साथ ही उसमें लीन प्रोटीन को शामिल जरूर करें, क्योंकि यह सब अच्छी सेहत के लिए बहुत ही जरूरी है। वही आपको यह अनुभव होगा कि आप अगर गलत खाना खाएँगे तो उससे आपकी तरह प्रभावित हो सकती है। इसलिए अब अपने खाने में इन बदलावों को लागू करें करें। ये आपके लिए अच्छा साबित होगा। दोस्तों, इस समय आप अपनी चड्डी बनाना चाहेंगे, ये अच्छा विचार है। वर्टिकल बार, योग और दौड़ भाग की नियमित प्रैक्टिस के अलावा आप दूसरी शारीरिक एक्सरसाइज अभी जारी रखें। वर्टिकल बार, हालाँकि अगर आपके शरीर का कोई हिस्सा कमजोर है तो थोड़ा संभल कर योजना बनाएँ। वर्टिकल बार जो हिस्सा आपका कमजोर है उसी वाले हाथ से वजन उठाने की प्रैक्टिस करें करें। वही दोस्तों, जैसा कि यह समय में आप सकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए हैं। हालाँकि आपकी सलाह अच्छी होंगी, लेकिन बिन मांगे दी गई। आपकी सलाह का हर कहीं स्वागत नहीं होगा। आपको इन दिनों खुद की ही सुननी चाहिए और खुद को खुश करने की अब संभालने के लिए आप थोड़े पैसे भी खर्च कर सकते हैं। इसके उपरांत दोस्तों, लव लाइफ की बात करें करें तो जैसा कि आप अपने खास रिश्ते को कभी रहस्यमय रखना चाहते हैं और दुनिया की नजरों से बचकर इन पलों का मजा लेना चाहते हैं, एक दूसरे से सब कुछ शेयर करें ताकि आप दोनों का एक दूसरे पर विश्वास बढ़ जाएगा और जीवन में किसी तरह की खटास ना आए आए। तो दोस्तों लीजिए, अब आ गया है एक आवेशपूर्ण दिन। केवल आपके लिए अपनी नई चाहत का इजहार करने के लिए आज का दिन अच्छा है। बस इसका तरीका कुछ अलग और नया होना चाहिए। तो वही आज आप अपने खास दोस्त को किसी डेट पर ले जा सकते हैं। प्रेम की इन तितलियों को ऐसे ही उड़ने दे और इन उत्कृष्ट क्षणों का मजा ले ले, तो वही आज से आप नई दोस्ती और नए विस्तार के माध्यम बनाएँगे। आप एक खुशहाल भरी मुद्रा में रहेंगे और आपका हास्य से भरा अंदाज दूसरों को प्रभावित करेगा जो आप आज से दोस्त बनाएँगे। वह आने वाले वर्षों में बहुत बहुमूल्य बाण साबित होगा, परंतु हो सकता है अभी यह प्रतीत ना होना हो। आप एक सहायक की मुद्रा में भी हैं और अपने मित्रों और परिवार की भरसक मदद करने के लिए तैयार है। वहीं कुछ शादीशुदा जातकों को कई घटनाओं की वजह से आज से आपका प्रेम संबंध एक अलग ही प्रकाश में दिखेगा। आपको कुछ नई जानकारी मिलेगी या अपने साथी की इच्छाओं और चरित्र के बारे में एक नई जानकारी मिल सकती है।
इसकी वजह से आपके रिश्ते में एक महत्वपूर्ण मोड़ आएगा। आपको अपने साथी के लिए अपनी खुद की इच्छाओं और आत्मसम्मान के बीच संतुलन रखना होगा। वही दोस्तों, आज अपने सिद्धांतों की व्याख्या और पुनर्मूल्यांकन का दिन है। आप पिछले फैसला के लिए खुद से और अपने साथी से भी सवाल कर सकते हैं। फिर भी आप उसके प्रति बहुत अच्छे बने रहेंगे और उससे भी बदले में यही उम्मीद रखेंगे। जब पुराने विचारों से कोई काम बनता दिखाई ना दे रहा हो तो नए विचारों को अपना लेने में कोई बुराई नहीं है। इसके उपरांत दोस्तों, यह समय आपके लिए अपने मन की आवाज सुनने और खुद को बहुत प्यार और इज्जत देने का है जिसके आप हकदार हैं। वर्टिकल बार इसके बाद आपको प्यार की तलाश में बाहर नहीं जाना पड़ेगा। वर्टिकल बाहर की जगह आपके आत्मविश्वास और आत्मसम्मान के कारण अच्छे और सार्थक लोग वह खुद आपकी जिंदगी में आना चाहेंगे। वर्टिकल बार इसके साथ ही इन दिनों अन्य एवं दूसरे मौके के लिए उपयोग करें। जिन लोगों ने आपके साथ कभी गलत तरह से व्यवहार किया है, वह लोग आपसे मिलने और माफी मांगने आते समय नए सिरे से अपनी दोस्ती और प्रेम को मजबूत करने का समय है। यह समय माफी प्रदान करने में लड़कियां भूलने और बेकार की चीजों पर पानी डालने का समय है। दूसरी ओर आप भी किसी ऐसे व्यक्ति से मिलते मिलते हैं जिससे आपका कभी छोटी मोटी दुश्मनी रहा है, तो दोस्तों यह समय पुरानी बातों को भूलकर एक नए सिरे से शुरुआत करने का समय है। इसके साथ आपका प्रेम संबंध जुड़ेगा और आप अपने सपनों को साकार होते भी लिखेंगे। दोस्तों को, जातकों को उनका भाग्य हमेशा सही साथ देता है और यही कारण है कि सफलता आपके कदम चूम रही है। अपने भविष्य की योजनाएं पहले से ही बना लेने से, से आपका अपने प्रेमी को और भी चाहने लगेंगे। प्यार की ज्वाला को भड़काने के लिए पार्टनर से छेड़खानी करना ना भूले। दोस्तों, अपने व्यस्त जीवन से कुछ समय निकालकर परिवार और निजी मामलों पर भी ध्यान देंगे, जिन्हें आप लंबे समय से नजरअंदाज करते आ रहे हैं। कुछ हो जाएगा क्योंकि कुछ बहुत ही रोचक प्रसाद आपका इंतजार कर रहा है। आज आपकी रोमांटिक भावनाएं तीव्र है। ऐसे में अपने साथी के लिए कोई खास उपहार तो बनता है। जैसा कि दोस्तों, काम और व्यवसाय के लिए आपका दिन अच्छा तो है, जहां आपके बॉस या वरिष्ठ अधिकारी आपकी प्रशंसा कर रहे हैं। वहीं लव लाइफ भी आज आपको अधिक उत्साहित बना देगा। दोस्तों, ये बच्चों के साथ समय बिताकर आप बेहतर महसूस कर थोड़े से प्रयास करने से आपके सपने हकीकत में बदल सकते हैं और आपकी नम्रता आपकी खासियत है और आपकी इस खासियत की वजह से हर कोई आपके नजदीक आना चाहेगा। आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है और इसमें कई ऐसे पल आएंगे जो आपको उत्साहित कर देंगे। ध्यान रहे रहे आने वाले कुछ दिनों तक अपने रोमांटिक जीवन से संबंधित कोई भी महत्वपूर्ण फैसला लेने से बचे बचे। इसके अलावा कुछ जातकों को माता-पिता या घर पर आया कोई संकटकट आपके धार्मिक झुकाव को और भी बढ़ा देगा।
ऐसे में आपका पार्टनर आपको आराम प्रदान करेगा। तो दोस्तों, आपसे विनती करता हूं, यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद।